नमस्कार जोहार मैं रितिका कुमारी और आप सभी देख रहे हैं नमबर बन न्यूज ज्ञारखन बिहार आप सभी का हमारे न्यूज शानल में स्वागत है चलिए आज की सबसे बड़ी खबरों की ओर चलते हैं ज्ञारखन में शासन का भ्रष्टा चार चरम पर है सरकारी योजनाओं के लाभुकों से खुले आम रिश्वत खोरी हो रही है अब वह अवास के गरीब लाभुकों को भी नहीं छोड़ा जा रहा है उक्तबाते वेंगाबाद के पुर्वजीब सदर से एवं सीधू कानू ज पिल्मुनी देवी, सुबोधी हैमरों, रासोमनी देवी, मंजली देवी आदी से अबुआ अवास के जियो टैक के नाम पर हजार रुपे मांगे गए आगे भी घूज देने की बात कही गई है अन्यता अवास कैंसल करने की धमकी भी दी गई है जिसके बाद अधिकांस ने हजार रुपे करके पैसा दे भी दिया है कुछ गरीबों ने करज लेकर पैसा दिया है ताकि अवास ले सके शुयादव ने कहा कि प्रसासन इसका संग्यान लेकर पैसे वापस कराए और बिना खूज अबुआ अवास दिलाने की गैरंटी कराए अन्यता अगले सप्ता इसे लेकर आंदोलन किया जाएगा जनता के कई अन्य सवाल भी मौजूद हैं उन पर भी बात होगी रुपय देवी आदी मौजूद अभी हम लोग बेंगाबाद प्रखन के यहां तराजोरी पंचाइट तराजोरी गाउं में हैं यहीं बगल में पंचाइट भॉन भी है तो य मालूम हुआ कि जिनका एक तो है कि जिनका लिस्ट में नाम है कि नहीं है यह देखने के लिए बड़ा समस्या इन लोग के लिए वो लिस्ट सारुजनिक नहीं किया रहा है जिसे लोग अपना नाम है कि नहीं है वो नहीं देख पारे दूसरी बात है कि अगर कि नहीं का पा और वो एक हजार रुपया दिया है जब जब अबुआ अवास गरीबों के लिए आया है तो इसमें किसी से भी किसी के भी नाम पर कोई पैसा लेना बिल्कुल गलत है हम यहां के वीडियो बेंगाबाद की जो वीडियो हैं हम उनसे मांग करते हैं कि इस तरह का जो अबुआ अ यह अवास के नाम पर गरीबों से जो सोसन हो रहा है इसको रोक लाइए गया है और हम्ड़ीबों से पैसा क्यों लिया जा रहा है इस पर बात को इसको रोक लगे और हम लोग इसलिए इस सारे मामले को ले करके आगामी बारत तारीक को हम लोग बेंगाबाद प्रकंट जाएंगे और वहाँ पर प्रसासन के साथ हम लोग बात करेंगे हर खबर पर अब होगा सर अगर आप लोग को न्यू चैनल अच्छा लगा हो तो आप लोग लाइक सस्क्राइब सेर जरूर करें धन्यवाद